दिल्ली में नई आबकारी नीति लागू होने के बाद जगह जगह बेतहाशा शराब के नए ठेके खुल रहे हैं, जिसका विरोध पिछले कई दिनों से पूरी दिल्ली में अलग अलग जगह हो रहा है। उसी कड़ी में आज आरकेपुरम सेक्टर 12 में खुले नए ठेके का ज़बरदस्त विरोध हुआ। यहाँ ठेके के पास आरकेपुरम के पूर्व विधायक के नेतृत्व में सैकड़ों महिलाओं और बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने धरना दिया और केजरीवाल को सद्बुद्धि हो इसके लिए हनुमान चालीसा का पाठ भी किया। साथ ही केजरीवाल का पुतला जलाकर केजरीवाल सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बीजेपी नेताओं का कहना है कि इस ठेके के अगल बगल ऊपर यानी चारों तरफ़ रेजिडेंशियल इलाका है। शराब के ठेके खुलने से यहाँ नशेड़ियों का अड्डा हो जाएगा, जिससे यहाँ की महिलाओं और बच्चों को घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा। साथ ही यहाँ क्राइम भी बढ़ जाएगा, जिसके लिए हम इस शराब का ठेके का विरोध कर रहे हैं और जब तक ये ठेका बंद नहीं होता, हमारा विरोध ऐसे ही चलता रहेगा।
क्यों कर रहे हैं? क्या वजह और हनुमान चालीसा क्यों पढ़ी आप लोगों ने?
हमारा आज का एक ही मुद्दा है, जो मुख्यमंत्री केजरीवाल ने दिल्ली में गली गली में जो शराब के ठेके खुलवा दिए, जो उसकी आबकारी नीति है, उसके खिलाफ है। और आज हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने जो एक हफ्ते से अनाउंस किया हुआ है, उसी कड़ी में जो आज आर के पुरम में मैं आप इतने चैनल वाले भाई बंधु यहाँ आए हुए हैं, उनका धन्यवाद करता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ, आप दिखाएँ इस अपने टीवी के माध्यम से कि पूरा का पूरा इलाका, ऊपर भी रेजिडेंस, सामने भी रेजिडेंस, पचास कदम पर मंदिर, पचास कदम पर अपना स्कूल, और यहाँ शराब का ठेका खुलेगा तो कैसा माहौल बनेगा। इसके विरोध में आज हम यहाँ धरना दे रहे हैं और केजरीवाल को ये कहना चाहते हैं कि उस विज्ञापन नीति से बाहर आओ, सिर्फ अपनी फ़ोटो की काम मत करो। चाहे दिल्ली में शराब के ठेके खुल रहे हैं उससे नुकसान हो रहा है, और अगर मैं कहूँ कि तुम्हारा ध्यान ना पराली पे है, ना जमुना जी की सफाई पर है, ना पानी पर है, ना किसी और चीज़ पर है, सिर्फ अपना विज्ञापन और शराब की दिल्ली को शराब में डुबोनों में इनका काम है। आज उसके खिलाफ हम धरना दे रहे हैं और मैं कहना चाहता हूं कि ये धरना चाहे आज सांकेतिक था, पर जब तक ये शराब के ठेके बंद नहीं हो जाएंगे दिल्ली में, जो गली गलियों में खुल रहे हैं, हमारा ये प्रोग्राम अलग-अलग तरीके से लगातार चालू रहेगा।
हनुमान चालीसा पढ़ने का कारण क्या है?
हनुमान चालीसा पढ़ने का सीधा सीधा कारण है कि भगवान हनुमान जी इसको सद्बुद्धि दें। ये झूठ बोलता है कि हनुमान जी का मैं भगत हूँ, हनुमान जी की पूजा करता है और भगवान अयोध्या का जिस मंदिर को ये बनाना नहीं देना चाहता था, कहता था कि वहाँ अस्पताल बन जाए, कुछ बन जाए, वहाँ भी झूठ बोल के भी पूजा करके आया। तो ऐसा झूठे व्यक्ति को हम सद्बुद्धि भगवान सच में दे, उस सद्बुद्धि के लिए हमने यहाँ हनुमान चालीसा का पाठ किया है।
जिले में कई ठेके खुल रहे हैं क्या इसी तरीके से विरोध प्रदर्शन आप लोगों का जारी रहेगा?
जी, हमारे पूरे ज़िले के अंदर इसी तरह से अभी हमने परसों मालवीय नगर के अंदर किया है, आज आर के पुरम के अंदर है और जब तक ये ठेके रिहायशी इलाकों से बंद नहीं होते तब तक ये विरोध जो है वो जारी रहेगा।
केजरीवाल जी का कहना है कि ये जो पैसे आएंगे तो इससे दिल्ली को डेवलप करेंगे।
केजरीवाल जी पंजाब के अंदर जाके कहते हैं कि नशे के अंदर पंजाब है, नशेड़ियों के कारण से पंजाब डूब रहा है, पंजाब की सरकार ने और दिल्ली के अंदर उनकी सरकार है और वो पूरे युवाओं को हर तरह से नशे की आदत डाल रहे हैं। वो शराब के ठेकों के अंदर किस तरह से शराब पी जाती है, परोसी जाती है, इसकी ट्रेनिंग भी देंगे, वो ये काम में लगे हैं।
उनका ये भी कहना है कि जो झुग्गियों में, गलियों में जो दो नंबर के गलत शराब बिकती थी, उससे लोग बीमार पड़ते थे, तो उन लोगों को अच्छी दारू मिले इसलिए जगह जगह ठेके खोल रहे हैं।
तो अपनी बात को हर जगह पे बताएं ना कि शराब के ठेके को विरोध में या पक्ष के अंदर हैं, वो इस बात को क्यों कहते हैं? पंजाब के अंदर जाके नशे का विरोध करते हैं और दिल्ली के अंदर नशा परोसते हैं।
जब से दिल्ली सरकार ने एक्साइज पॉलिसी लागू की है, जब से बीजेपी, दिल्ली बीजेपी की बात करें तो हमला हुआ रहा है, लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी हुई है, लेकिन कुछ असर दिखता हुआ नजर नहीं आ रहा है। आगे का कदम क्या होगा अब दिल्ली बीजेपी के लिए?
दिल्ली बीजेपी के अंदर हम अपने माननीय प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता जी, जिन्होंने इस आंदोलन को दिल्ली के अंदर खड़ा किया है, ये अभी सांकेतिक आंदोलन हमारा शुरू हुआ है, लेकिन अगर ये शराब के ठेके रिहायशी इलाकों से बंद नहीं होंगे तो ये लड़ाई बहुत लंबी और बड़ी चलेगी।
ठीक है।